गर्भगृह में विराजमान Ramlala के चेहरे की पहली तस्वीर आई सामने। आज से अस्थायी मंदिर में बंद होंगे Ramlala के दर्शन। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूँ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। Ayodhya में 16 जनवरी से शुरू हुए प्राण प्रतिष्ठा अनुष्ठान का शुक्रवार 19 जनवरी को चौथा दिन है। आज शाम से अस्थायी मंदिर में Ramlala के दर्शन बंद हो जाएंगे। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के बाद नए मंदिर में 23 जनवरी से श्रद्धालुओं के दर्शन मिलेंगे। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के बाद नए मंदिर में 23 जनवरी से श्रद्धालुओं को दर्शन मिलेंगे। इससे पहले गुरुवार को Ramlala की मूर्ति को गर्भगृह में बने आसन पर रख दिया गया था। कारीगरों ने मूर्ति को आसन पर खड़ा किया। इस प्रोसेस में चार घंटे लगे। बताया गया है कि अब मूर्ति को गंधवास के लिए सुगंधित जल में रखा जाएगा, फिर अनाज, फल और घी में भी रखा जाएगा। फिर श्री Ramlala का वैदिक मंत्रों के साथ औषधादिवास और केसरादिवास, घृतादिवास कराया जाएगा। फिर आरणी मंथन के कुंड में अग्नि प्रकट की गई। श्री Ramlala 20 जनवरी को वास्तु शांति के बाद सिंहासन पर विराजेंगे। इसी बीच जगत गुरु रामभद्राचार्य ने कहा कि गर्भगृह में नई प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा में कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा लोगों के दर्शन के लिए किया गया है। आज शाम सात बजे से अस्थायी राम मंदिर में दर्शन बंद हो जाएंगे। Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राम कथा पार्क पहुंचे। यहां उन्होंने अधिकारियों के साथ बैठकर प्राण प्रतिष्ठा समारोह की तैयारियों की चर्चा की। Ayodhya में गुप्तार घाट पर उड़ीसा से आए सैंड आर्टिस्ट नारायण साहू ने राम मंदिर मॉडल को तैयार किया है। रेत और पानी से राम मंदिर के मॉडल को साहू सहित उनकी टीम के चार लोगों ने तैयार किया है। इस मॉडल को बनाने में तीन से चार दिन का समय लगा। उज्जैन महाकालेश्वर मंदिर के पांच लाख लड्डुओं की प्रसादी सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने शुक्रवार को Ayodhya भेजी है। उन्होंने लड्डू प्रसादी के पांच कंटेनरों से भोपाल के मानस भवन में भगवा झंडी दिखाई है। ये कंटेनर श्री महाकालेश्वर मंदिर समिति ने गुरुवार देर रात भोपाल भेजे थे। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.